हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड 1200 प्रश्नों की हमारी जो ये सीरीज चल रही थी दोस्तों, इसके Part-3 के बारे में। इससे पहले मैं आपको इसमें दो पार्ट्स दोस्तों प्रोवाइड करवा चुका हूं और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम Part-3 के बारे में बात करेंगे, जिसमें हम उत्तराखंड से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में पढ़ेंगे, जो कि आपके आगामी Ukpsc और Uksssc के सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे। अगर आपने इससे पहले के दोस्तों दो वीडियोस को नहीं देखा हुआ है तो आप उन वीडियोस को भी जरूर देख लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों को उत्तराखंड की डिटेल पोस्टमार्टम क्लासेज मिल जाती हैं, मैराथन क्लासेज मिल जाती हैं, करंट अफेयर्स की क्लासेज मिल जाती हैं। अगर आपने वह क्लासेज भी नहीं देखी हुई हैं तो उन्हें दोस्तों आप ज़रूर देख लें। आपके आगामी जितने भी एग्जाम्स होंगे उन सभी एग्जाम्स में वो क्लासेज बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। और जो ये हमारी लेटेस्ट सीरीज चल रही है इसको भी आप ज़रूर फॉलो करते रहें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी वीडियो को जरूर शेयर करें। और अभी तक आपने हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया हुआ है तो प्ले स्टोर से हमारी application uttarakhand GK very easy tricks को भी जरूर डाउनलोड कर लें। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो को। आज का हमारा पहला प्रश्न है, गढ़वाल हिमालय के मलारी ग्राम में समाधानों की खोज किस वर्ष की गई थी? तो गढ़वाल हिमालय का जो ये मलारी ग्राम है दोस्तों, यह कहाँ स्थित है? यह चमोली जनपद में स्थित है। और चमोली जनपद के मलारी ग्राम में समाधानों की खोज सर्वप्रथम दोस्तों 1956 में की गई थी। और किसके द्वारा की गई थी? शिव प्रसाद डबराल जी के द्वारा सर्वप्रथम 1956 में मलारी ग्राम में समाधानों की खोज की गई थी। मलारी गांव के उत्खनन का कार्य दोस्तों किसके द्वारा किया गया था? तो H N V P J Garhwal विश्वविद्यालय तथा एस पी डी यानी कि शिव प्रसाद डबराल जी के द्वारा इस गांव के उत्खनन का कार्य भी किया गया था। ठीक है, और यहाँ से समाधानों की खोज हुई थी 1956 आपका सही उत्तर हो जाएगा। अब शिव प्रसाद डबराल ने यहाँ पे समाधानों की खोज करी थी। उसके बाद 2002 में गढ़वाल विश्वविद्यालय के द्वारा यहाँ पे भी खोज की जाती है। और दोस्तों यहाँ से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी है कि 5.2 किलोग्राम का सोने का मुकुट या 5.2 किलोग्राम का स्वर्ण मुखौटा कहाँ से मिला है? तो यह भी दोस्तों मलारी ग्राम से ही मिला है, जो कि चमोली जनपद में स्थित है। और मलारी ग्राम के बारे में एक और दोस्तों पॉइंट कहा जाता है कि पाकिस्तान की स्वात घाटी के समान दोस्तों इस मलारी गांव का जो उत्खनन है उसकी संरचना प्राप्त हुई है। ठीक है, यहीं से दोस्तों एक कुतुब मिला है जहाँ से हमें जौ नाम की मुद्रा मिली है, मोदाल पक्षी का चित्रण यहाँ से मिला है और हिमालय पशु का जो कंकाल मिला है उसी को इसमें जुबू कहा जाता है। जुबू नाम का एक मतलब आप ये कह सकते हैं कि एक पक्षी मिला हुआ है, ठीक है, जो कि मोदाल की आकृति का है। ठीक है, और ये जो मलारी गांव है कहाँ स्थित है? चमोली जनपद में स्थित है। तो राइट आंसर हो जाएगा 1956, अलकनंदा नदी के किनारे पर ही आपका यह मलारी ग्राम स्थित है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में सुमेलित नहीं है। क्या सुमेलित नहीं है? कत्यूरी राजवंश का संस्थापक वासुदेव है, बिल्कुल सही है दोस्तों, वासुदेव या वसुदेव अलग अलग नाम है। ठीक है, चंद राजवंश का संस्थापक थोहरचंद, दोस्तों यह आपका सुमेलित नहीं है क्योंकि चंद राजवंश के संस्थापक थोहरचंद नहीं है। क्या है दोस्तों? सोमचंद चंद राजवंश के संस्थापक हैं। वहीं चंद वंश के अंतिम शासक महेंद्र चंद है, ये भी बिल्कुल सही है। और परमार वंश के जो संस्थापक हैं वह कनकपाल हैं। तो कौन सा सुमेलित नहीं है पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सुमेलित नहीं है।
संस्थापक थोर चन्ना होके सोमचंद है। वहीं कत्यूरी वंश या कार्तिकेयपुर राजवंश के संस्थापक पूछा जाएगा तो कौन है? वासुदेव या फिर वासुदेव हैं। चंद वंश के अंतिम शासक पूछा जाएगा तो महेंद्र चंद हैं, बिल्कुल सही है, जो कि 1790 में हवलबाग के युद्ध में हार गए थे। इसके बाद में गोरखों के द्वारा कुमाऊं पर आधिपत्य किया जाता है। और वहीं परमार राजवंश के संस्थापक कनकपाल हैं। और परमार राजवंश के दोस्तों अगर अंतिम शासक बोला जाए, स्वतंत्र अंतिम शासक अगर बोला जाए तो वो थे हमारे प्रद्युम्न शाह, जो कि परमार राजवंश के चौवनवें शासक थे। और अगर टिहरी रियासत जोड़ के देखा जाए तो परमार राजवंश के जो अंतिम शासक थे हमारे वो थे मानवेंद्र शाह। ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। बाकी दो और प्रश्न दोस्तों महत्वपूर्ण बनते हैं कि उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश कौन सा है, तो कार्तिकेयपुर राजवंश दोस्तों क्या है, उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश है, जिसके संस्थापक कौन है, वासुदेव हैं। और वहीं उत्तराखंड का प्रथम राजनीतिक राजवंश कौन सा है, तो कुणिंद राजवंश उत्तराखंड का प्रथम राजनीतिक राजवंश है। और इस कुणिंद राजवंश के संस्थापक कौन है, इसके संस्थापक हैं सुबाहु। ठीक है, अब आप लोगों के लिए दोस्तों एक होमवर्क का क्वेश्चन है कि पौरव राजवंश के संस्थापक कौन है। पौरव राजवंश के संस्थापक आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है दोस्तों, द राजा ऑफ हर्षिल नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो द राजा ऑफ हर्षिल नामक पुस्तक के लेखक है दोस्तों कौन? रॉबर्ट हचिसन। अब द राजा ऑफ हर्षिल के नाम से किसे जाना जाता है दोस्तों? तो फ्रेडरिक विल्सन को। किसको? फ्रेडरिक विल्सन को द राजा ऑफ हर्षिल के नाम से जाना जाता है। ठीक है, हर्षिल कहाँ पड़ता है दोस्तों? हर्षिल घाटी या फिर हर्षिल जो क्षेत्र है, प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है, यहाँ कहाँ पड़ता है? उत्तरकाशी जनपद में दोस्तों यह हर्षिल घाटी या हर्षिल क्षेत्र स्थित है। और द राजा ऑफ हर्षिल के नाम से किसे जाना जाता है? तो फ्रेडरिक विल्सन को दोस्तों द राजा ऑफ हर्षिल के नाम से जाना जाता है। हर्षिल को ही दोस्तों उत्तराखंड का मिनी स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है या उत्तराखंड का स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है। और हर्षिल में दोस्तों सेब के बागान काफ़ी प्रसिद्ध है, इसलिए यहाँ से एक एग्जाम में प्रश्न भी पूछा गया है कि हर्षिल में सेब के बागान लगाने का श्रेय किसे जाता है या हर्षिल में सर्वप्रथम सेब के बागान किसने लगाए थे? तो द राजा ऑफ हर्षिल के नाम से जाने जाने वाले कौन? Frederick Wilson. फ्रेडरिक विल्सन के द्वारा ही दोस्तों हर्षिल में सर्वप्रथम सेब के बागान लगाए गए थे। और यहाँ पर जो सेब की प्रजाति दोस्तों विकसित होती है उसे विल्सन प्रजाति भी कहा जाता है। तो हर्षिल का राजा किसको कहा जाता है? फ्रेडरिक विल्सन को। हर्षिल को बसाने का श्रेय भी किसको जाता है? फ्रेडरिक विल्सन को ही जाता है। हर्षिल देख हर्षिल दोस्तों जो एक प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है, उत्तरकाशी जनपद में दोस्तों यह स्थित है। हर्षिल में सेब के बागान किसके द्वारा लगाए गए थे? फ्रेडरिक विल्सन के द्वारा लगाए गए थे। यह फ्रेडरिक विल्सन मूलतः कहाँ का निवासी है दोस्तों? इंग्लैंड का निवासी है। अठारह में इसने दोस्तों इंग्लैंड से सेब के बीज मंगाकर यहाँ पर दोस्तों सेब की खेती करी थी। ठीक है, और जो ये हर्षिल है यह दोस्तों कहाँ स्थित है? उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। टंकोर नदी के किनारे दोस्तों यह आपका हर्षिल स्थित है। और फ्रेडरिक विल्सन जिसने द राजा ऑफ हर्षिल के नाम से जाना जाता है, इसी फ्रेडरिक विल्सन को भागीरथी नदी घाटी में बसने वाले प्रथम अंग्रेज के रूप में भी जाना जाता है। तो हर्षिल महत्वपूर्ण है और हर्षिल से ही महत्वपूर्ण साथ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेडरिक विल्सन। ठीक है, इतने सारे पॉइंट दोस्तों आपको हर्षिल से याद रखने हैं। और हर्षिल में ही दोस्तों फ्रेडरिक विल्सन ने एक कॉटेज बनाया था अपना, जिसे विल्सन कॉटेज के नाम से भी कहा जाता है। ठीक है, और इसी फ्रेडरिक विल्सन को दोस्तों पहाड़ी विल्सन या राजा विल्सन या द राजा ऑफ हर्षिल के नाम से भी जाना जाता था। इसी द राजा ऑफ हर्षिल फ्रेडरिक विल्सन के नाम पर ही यह पुस्तक लिखी है। किसने? रॉबर्ट हचिसन ने। The Raja of Harsil पुस्तक किसके? रॉबर्ट हचिसन की है। इनकी एक और पुस्तक है दोस्तों महत्वपूर्ण है, जो है किताब ऑफ फूल्स, ठीक है। ये बुक इन्होंने लिखी है जो ऊपरी गंगा नहर है हरिद्वार में, उसके निर्माणकर्ता या जिन्हें आधुनिक भगीरथ भगीरथ कहा जाता है दोस्तों, कौन? कैप्टन कॉटले, उनके ऊपर ये बुक लिखी है किताब ऑफ फूल्स। ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। बाकी हर्षिल घाटी दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है, ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। यह एक छावनी शहर भी है और पर्यटन की दृष्टि से एक बहुत महत्वपूर्ण पर्यटक स्थल भी है। अगला प्रश्न है, the tribes and castes of north western provinces and Awadh पुस्तक के लेखक कौन है? The tribes of caste of north western provinces and Awadh पुस्तक के लेखक कौन दोस्तों? डब्ल्यू क्रुक। कौन है? डब्ल्यू क्रुक है, ठीक है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। ऐसे दोस्तों जो गंगादत्त उप्रेती जी हैं ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि कुमाऊनी भाषा का वैज्ञानिक अध्ययन करने का श्रेय किसको जाता है? गंगादत्त उप्रेती जी को ही जाता है। इनकी दो अन्य पुस्तकें भी हैं दोस्तों। एक इनकी बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है descriptive list of martial castes of Almora, याद रख लीजिएगा क्या, descriptive list of martial castes of Almora पुस्तक के लेखक कौन है? गंगादत्त उप्रेती जी ही हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों hill directors of the Kumaon division पुस्तक के लेखक भी गंगादत्त उप्रेती जी ही हैं। और जो ये पुस्तक है the tribes and castes of north western provinces and Awadh, इस पुस्तक के लेखक है कौन? डब्ल्यू क्रूक जी, ठीक है। ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। अगले पॉइंट की बात करते हैं, अगले प्रश्न की बात करते हैं। निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। क्या सुमेलित नहीं है? डिबेटिंग क्लब की स्थापना 1871, हैप्पी क्लब की स्थापना 1903, हुक्का क्लब की स्थापना 1906 या फिर उपयुक्त सभी। देखिए दोस्तों, हैप्पी क्लब की स्थापना 1903 में हुई थी, बिल्कुल सही है। कहाँ पे हुई थी हैप्पी क्लब की स्थापना? काशीपुर में हुई थी, गोविंद बल्लभ पंत जी के द्वारा की गई थी, ठीक है। हुक्का क्लब की स्थापना दोस्तों 1906 में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? अल्मोड़ा में हुई थी हुक्का क्लब की स्थापना, ठीक है। चिरंजीवी लाल शाह और अन्य लोगों के द्वारा, हरगोविंद पंत सभी लोगों के द्वारा की गई थी, ठीक है। वहीं दोस्तों ये भी सही है, ये भी सही है। तो डिबेटिंग क्लब की स्थापना अठारह सौ इकहत्तर ना हो गई दोस्तों, क्या है 1870 में दोस्तों डिबेटिंग क्लब की स्थापना हुई थी। किसके द्वारा की गई थी? बुद्धि बल्लभ पंत जी के द्वारा दोस्तों 1870 में डिबेटिंग क्लब की स्थापना की गई थी। और कहाँ की गई थी दोस्तों? अल्मोड़ा में डिबेटिंग क्लब की स्थापना की गई थी। और अल्मोड़ा से ही दोस्तों इसी डिबेटिंग क्लब के द्वारा अठारह सौ इकहत्तर में दोस्तों अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन किया गया था। तो अठारह सौ इकहत्तर में क्या हुआ था? अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन हुआ था, ठीक है। ऐसे दोस्तों यहाँ से एक प्रश्न ये भी इंपॉर्टेंट है कि अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो 1912 में दोस्तों क्या हुआ था? अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना हुई थी। उत्तराखंड में होम रूल लीग की स्थापना कब हुई थी? 1914 में हुई थी। कुमाऊं परिषद की स्थापना कब हुई थी? 1926 में, सॉरी 1916 में कुमाऊं परिषद की स्थापना हुई थी। और यहीं से एक प्रश्न यह भी बनता है कि कुमाऊं परिषद का अल्मोड़ा कांग्रेस में विलय कब हो गया था? तो 1912 में दोस्तों कुमाऊं परिषद का अल्मोड़ा कांग्रेस में विलय हो गया था। ये दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। ऐसी दोस्तों देखिए कुमाऊं कांग्रेस या अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना 1912 में हुई थी। तो प्रश्न ये भी बनता है कि गढ़वाल कांग्रेस की स्थापना सर्वप्रथम कब हुई थी? तो 1918 ऑब्लिक 1919 दोनों ही किताबों में है। तो 1918 ऑब्लिक 19 में दोस्तों मुकुंदी लाल शाह, अनुसुईया लाल बहुगुणा इनके द्वारा मुख्यतः आपका क्या है, गढ़वाल कांग्रेस की स्थापना की गई थी, ठीक है। वहीं जो प्रेम सभा है, प्रेम सभा की स्थापना कब हुई थी? प्रेम सभा की स्थापना भी 1914 में हुई थी दोस्तों। कहाँ पे हुई थी? काशीपुर में हुई थी। गोविंद बल्लभ पंत जी के द्वारा की गई थी। हुक्का क्लब की स्थापना 1906 अल्मोड़ा मैंने आपको बताई दिया, चिरंजीवी लाल शाह के द्वारा की गई थी। हैप्पी क्लब की स्थापना 1903 में की गई थी। ये पॉइंट दोस्तों आपको डायरेक्टली याद रखते हुए चलने हैं, ठीक है। बाकी डिबेटिंग क्लब की स्थापना 1870 में हुई थी। किसके द्वारा की गई थी इसकी स्थापना? बुद्धि वल्लभ पंत जी के द्वारा की गई थी। और यह डिबेटिंग क्लब जो था किसके सुझाव पर इस क्लब की स्थापना की गई थी? तो विलियम म्यूर के सुझाव पर दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी। कुमाऊं का या उत्तराखंड का प्रथम राजनीतिक संगठन कौन सा था? वह भी दोस्तों क्या था? डिबेटिंग क्लब ही था। इसी के द्वारा सन अठारह सौ इकहत्तर में अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन भी किया जाता है, ठीक है। और जिसके प्रथम संपादक कौन थे? बुद्धि वल्लभ पंत जी थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, पेशावर कांड किस तिथि को घटित हुआ था? तो पेशावर कांड दोस्तों हुआ था तेईस अप्रैल, इसको आप तेईस अप्रैल कर लीजिएगा। तेईस अप्रैल 1930 को दोस्तों पेशावर कांड की घटना हुई थी। और पेशावर कांड के नायक के रूप में किसे जाना जाता है दोस्तों? वीरचंद्र सिंह गढ़वाली जी को पेशावर कांड के नायक के रूप में जाना जाता है, क्योंकि इन्हीं के नेतृत्व में इन्होंने दोस्तों निहत्थे अफगान स्वतंत्रता सेनानियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था। इतिहास में तेईस अप्रैल 1930 का जो ये दिन था दोस्तों, तेईस अप्रैल 1930, इस दिन को दोस्तों पेशावर कांड के रूप में जाना जाता है। तो पेशावर कांड किस तिथि को घटित हुआ था? तेईस अप्रैल को दोस्तों पेशावर कांड की घटना हुई थी। पेशावर कांड के नायक के रूप में वीरचंद्र सिंह गढ़वाली जी को जाना जाता है, जो कि गढ़वाल राइफल्स की कौन सी टुकड़ी के सदस्य थे? तो गढ़वाल राइफल्स की दोस्तों दो बट्टा अठारह टुकड़ी के सदस्य थे कौन? वीरचंद्र सिंह गढ़वाली जी। इसी कारण इन्हें पेशावर कांड के नायक के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। यहीं से दोस्तों एक और प्रश्न एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि पेशावर कांड से प्रभावित होकर संपूर्ण भारत में या संपूर्ण देश में गढ़वाल दिवस मनाने की घोषणा किसने करी थी? तो मोतीलाल नेहरू जी ने इसी घटना से प्रेरित होकर दोस्तों संपूर्ण देश में गढ़वाल दिवस मनाने की घोषणा करी थी। और वीरचंद्र सिंह गढ़वाली जी के बारे में गांधी जी का भी एक कथन है कि मुझे एक और वीरचंद्र सिंह गढ़वाली मिल जाता या इसकी तरह और लोग मिल जाते तो हमारा भारत कब का स्वतंत्र हो जाता। ये पॉइंट भी दोस्तों आपको डायरेक्टली याद रखने हैं, ठीक है। तो पेशावर कांड की घटना आपको याद रखनी है दोस्तों तेईस अप्रैल 1930, जो कि आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। बाकी 30 मई 1930 को क्या हुआ था? 30 मई 1930 को क्या हुआ था ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है, बहुत बार बताया हुआ है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। कोऑपरेटिव ड्रग फैक्ट्री रानीखेत में है, बिल्कुल सही है। Hindustan machine tools factory Ranibagh में स्थित है, नैनीताल जनपद में, ये भी बिल्कुल सही है। इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग लैंसडाउन में स्थित है, ये भी बिल्कुल सही है। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर सी दोस्तों सुमेलित नहीं है, क्योंकि ऑप्टो जो इलेक्ट्रॉनिक्स है लैंसडाउन में होकर कहाँ है? देहरादून में है, ठीक है, कहाँ पे है? देहरादून में है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, निम्नलिखित कौन सा पत्र अपने संपादक से सुमेलित नहीं है? ठीक है, पत्र और संपादक यहाँ पे आपसे मुख्यतः पूछे गए हैं। देखिए, संदेश नामक जो पत्रिका थी इसके संपादक कृपाराम मिश्र जी थे, बिल्कुल सही है। क्षत्रिय वीर नामक जो आपकी पत्रिका थी या पत्र था इसका संपादक प्रताप सिंह नेगी जी थे, बिल्कुल सही है। कर्मभूमि नामक जो पत्रिका है, इसके संपादक भक्त रतन जी, बिल्कुल सही है। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर बी दोस्तों आपका सुमेलित नहीं है, क्योंकि कुमाऊं कुमुद के जो संपादक हैं वह पीताम्बर पांडे नहीं है। तो कुमाऊं कुमुद के संस्थापक कौन है दोस्तों? प्रेम बल्लभ जोशी। कौन है दोस्तों? प्रेम बल्लभ जोशी जी क्या है? कुमाऊं जो कुमुद नामक आपका समाचार पत्र था या जो पत्रिका थी, इसके संपादक कौन है आपके? वह है बसंत कुमार जोशी जी। कौन है? बसंत कुमार जोशी जी। और इस कुमाऊं कुमुद समाचार पत्र का प्रकाशन कब हुआ था? 1922 में हुआ था, ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। वहीं क्षत्रिय वीर नामक जो समाचार पत्र है इसके संपादक कौन है? प्रताप सिंह नेगी जी है। और यह जो क्षत्रिय वीर नामक समाचार पत्र है दोस्तों, यह उत्तराखंड का प्रथम जातीय अखबार था, जिसे 1922 में दोस्तों प्रताप नेगी जी के द्वारा संपादित किया गया था। अल्मोड़ा अखबार अठारह सौ इकहत्तर मैंने आपको बता ही दिया था। शक्ति नामक समाचार पत्र जो कि बद्रीदत्त पांडे जी के द्वारा निकाला गया था 1918 में, ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण दोस्तों आपका समाचार पत्र है, ठीक है। बाकी कर्मभूमि नामक जो समाचार पत्र है दोस्तों, ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण समाचार पत्र है, जिसे भक्त रतन सिंह जी के द्वारा निकाला गया था। क्या? कर्मभूमि नामक समाचार पत्र, ठीक है। ऐसी दोस्तों आपका स्वाधीनता प्रजा नामक समाचार पत्र था जो कि 1930 में निकाला गया था, ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। और उत्तराखंड से निकलने वाला प्रथम समाचार पत्र कौन सा था दोस्तों? द हिल्स जो था दोस्तों, वह उत्तराखंड से निकलने वाला प्रथम समाचार पत्र था, जो कि सर्वप्रथम 1842 में जॉन मैकनीन के द्वारा शुरू किया गया था, ठीक है। उसके बाद दोस्तों उत्तराखंड से प्रकाशित होने वाला प्रथम हिंदी अखबार कौन सा था? क्योंकि जो द हिल्स था दोस्तों यह अंग्रेजी अखबार था, ठीक है। वहीं उत्तराखंड से प्रकाशित होने वाला प्रथम हिंदी अखबार कौन सा था? वह था दोस्तों समय विनोद, जो कि कब प्रकाशित हुआ था? अठारह सौ अड़सठ में दोस्तों समय विनोद नामक समाचार पत्र प्रकाशित हुआ था, जो कि जसपुर स्थित नैनीताल प्रेस क्लब से यह संपादित हुआ था, ठीक है। और जो ये समय विनोद नामक समाचार पत्र है, इसके प्रथम संपादक कौन थे? जयदत्त जोशी जी थे, ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। और वहीं गढ़वाल से निकलने वाला प्रथम हिंदी समाचार पत्र कौन सा था? वह था गढ़वाल समाचार पत्र 1902, गिरिजादत्त नैथानी जी के द्वारा यह समाचार पत्र निकाला गया था। बाकी कुमाऊं कुमुद इसका यह दोस्तों सुमेलित नहीं है। पीताम्बर पांडे ना होके कौन आपका जो जो प्रेम बल्लभ जोशी हैं या बसंत कुमार जोशी, इन दो लोगों को मुख्यतः इसके संपादक के रूप में जाना जाता है। ये पॉइंट भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। इसी प्रकार से दोस्तों एक और महत्वपूर्ण आपका समाचार पत्र है समता नामक समाचार पत्र, जो कि 1934 में दोस्तों हरिप्रसाद टमटा जी के द्वारा निकाला गया था। क्या? समता नामक समाचार पत्र, ठीक है। तो और बाकी जो कर्मभूमि नामक समाचार पत्र है भक्त रतन सिंह के द्वारा निकाला गया था। अब कब निकाला गया था ये समाचार पत्र और कहाँ से प्रकाशित हुआ था, इसके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसका उत्खननकर्ता सुमेलित नहीं है? लाखों गुफा की खोज एमपी जोशी जी के द्वारा की गई थी, बिल्कुल सही है दोस्तों। ग्वारखा गुफा असगर मैट, पेटसाल गुफा यशोधर मठपाल और नौला जैनल गुफा यशोधर मठपाल, कौन सा सुमेलित नहीं है यह पूछा गया। देखिए दोस्तों, लाखों गुफा की खोज एमपी जोशी यानी कि महेश्वर प्रसाद जोशी जी के द्वारा की गई थी, बिल्कुल सही आपका है दोस्तों। और कब की गई थी? उन्नीस सौ अड़सठ में दोस्तों लाखों उडियार या लाखों गुफा की खोज की गई थी। यह उत्तराखंड का पहला शैलाश्रय है, एमपी जोशी के द्वारा खोजा गया था। और कहाँ स्थित है? अल्मोड़ा जनपद में स्थित है, सुयाल नदी के किनारे पर, बिल्कुल सही है। पेटसाल गुफा और फड़कानौली गुफा, पेटसाल और फड़कानौली, इन दोनों गुफाओं की खोज किसने की थी दोस्तों? यह यशोधर मठपाल जी के द्वारा की गई थी। और एक ल्वेथाप गुफा, इसकी खोज भी यशोधर मठपाल जी के द्वारा की गई थी, जो कि अल्मोड़ा में स्थित है। पेटसाल गुफा की खोज कब हुई थी? उन्नीस में की गई थी, अल्मोड़ा में स्थित है। और लुएथाप गुफा की खोज दोस्तों उन्नीस सौ पिचासी में की गई थी, यह भी अल्मोड़ा जनपद में स्थित है, ठीक है। फड़कानौली गुफा भी कहाँ है? अल्मोड़ा जनपद में ही स्थित है। इन तीनों की खोज दोस्तों किसने करी थी? पेटसाल, फड़कानौली, लुएथाप और नौला जैनल गुफा, इसकी खोज भी यशोधर मठपाल ने करी थी। यह सभी गुफाएं अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। वहीं दोस्तों जो ग्वारखा गुफा है यह कहाँ स्थित है? यह चमोली जनपद में दोस्तों ग्वारखिया गुफा स्थित है, जिसे गोरखिया उडियार के नाम से भी जाना जाता है। और अलकनंदा घाटी में ये गुफा दोस्तों स्थित है, डुंगरी गांव के आसपास में। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है कि इसकी खोज अस्कर मैडनीना करके किसने करती है दोस्तों? राकेश भट्टी जी के द्वारा गोरखा गुफा की खोज की गई थी। किसके द्वारा? राकेश भट्टी जी के द्वारा। ये आपको डायरेक्टली याद रखना है। कहाँ स्थित है गोरखा गुफा या गोरखा उडियार? चमोली जनपद में स्थित है, ठीक है। वहीं दोस्तों एक भेलतरा गुफा या भेलतरा उडियार है, यह भी चमोली जनपद में स्थित है। कल्याण सिंह रावत जी के द्वारा इसकी खोज की गई थी। किमनी गुफा या किमनी जो उडियार है यह भी चमोली जनपद में स्थित है, पिंडर घाटी क्षेत्र में, यह भी आपको याद रखना है। हुडली गुफा दोस्तों आपका उत्तरकाशी जनपद में स्थित है, ठीक है। वहीं कालामाटी या मनला पैनाली जो शैलाश्रय है यह आपका अल्मोड़ा में स्थित है। यह प्रसिद्ध दोस्तों आपको याद रखने हैं जो प्रसिद्ध गुफाएं या उडियार हैं, ठीक है। बाकी गोरखिया उडियार या गोरखिया गुफा कहाँ? चमोली जनपद में स्थित है। राकेश भट्ट के द्वारा इसकी खोज की गई थी। गोरखाकालीन संस्कृति के प्रमाण हमें यहाँ से मिलते हैं। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों, कुली एजेंसी की स्थापना किसके द्वारा और कब की गई थी, ठीक है। तो कुली एजेंसी की स्थापना दोस्तों जोध सिंह नेगी जी के द्वारा 1908 में की गई थी। याद रखना दोस्तों आपका कुली एजेंसी, इसका मुख्यालय कहाँ था दोस्तों? इसका मुख्यालय था पौड़ी गढ़वाल में और जोध सिंह नेगी जी के द्वारा 1908 में दोस्तों इस कुली एजेंसी की स्थापना की गई थी। अब यहीं से दोस्तों एक प्रश्न ये बनता है कि कुली एजेंसी का सर्वप्रथम विचार किसने दिया था? तो विचार दिया था गिरजा दत्त नैथानी जी ने। किसने दिया था विचार? गिरजा दत्त नैथानी जी ने दिया था। और कुली एजेंसी की स्थापना तो दोस्तों वैसे 1908 में जोध सिंह नेगी जी के द्वारा की गई थी, लेकिन दोस्तों कुली एजेंसी का अध्यक्ष कौन था? वो था deputy commissioner Stowell. Deputy commissioner Stowell दोस्तों क्या था? कुली एजेंसी के अध्यक्ष थे और कुली एजेंसी के पहले सचिव थे जिन्होंने इसकी स्थापना करी थी, वो कौन थे? जोध सिंह नेगी जी, ठीक है। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली याद रखना है। 1908 में कुली एजेंसी की स्थापना हुई थी। उसके बाद में 1911 में दोस्तों नैनीताल में भी कुली एजेंसी की स्थापना होती है, ठीक है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। अब कुली एजेंसी के बाद में दोस्तों कुली बेगार समिति की स्थापना भी होती है आपके 1918 में, जो कि फिर बहुत डीप है, ये हम कभी बाद में बात करेंगे, मैंने आपको पहले बताया भी है। बाकी आप एक और पॉइंट याद रख लीजिएगा, कुली बे बेगार, कुली उतार, कुली चढ़ाव जो हमारा आंदोलन था या कुली बरदाइश जो आंदोलन था, इसका अंत कब हुआ था दोस्तों? तो तेरह से चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस को दोस्तों बागेश्वर में उत्तरायणी कौतिक मेले का आयोजन हो रहा था। उसी दौरान दोस्तों जो हमारे उत्तराखंड के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे, जिसमें प्रमुखतः हम जानते हैं बद्रीदत्त पांडे जी को, जिनको कुर्मांचल केसरी की भी उपाधि दी गई थी, उन्हीं के द्वारा दोस्तों कुली बेगार आंदोलन, कुली उतार आंदोलन, कुली बरदाइश आंदोलन, कुली चढ़ाव आंदोलन का अंत कर दिया गया तेरह से चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस को, जब इस कुली बेगार आंदोलन के जो रजिस्टर हैं उसे आपका बागेश्वर में सरयू और गोमती नदी के संगम स्थल पर बहा दिया गया था, ठीक है। तो आपको याद रखना है अंत कब हुआ था, तेरह से चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस को, ठीक है।
अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों। अगला आपका प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? बैजनाथ मंदिर लक्ष्मी चंद के द्वारा बनाया गया था, नागनाथ मंदिर कीर्ति चंद के द्वारा बनाया गया था, एक हथिया देवाल बाज बहादुर चंद के द्वारा बनाया गया था, या उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए दोस्तों, जो बैजनाथ मंदिर है यह लक्ष्मी चंद के द्वारा नहीं बनाया गया था। किसके द्वारा बनाया गया था? यह बनाया गया था ललित पुत्र भूदेव के द्वारा, ठीक है। ललित पुत्र भूदेव जो कि जो हमारा कार्तिकेयपुर राजवंश था उसकी एक शाखा थी निम्बर वंश। निम्बर वंश के शासक थे दोस्तों ललित, जो ललित सूरदेव था उनका पुत्र था कौन? भूदेव। भूदेव के द्वारा इस बैजनाथ मंदिर की स्थापना की गई थी, ठीक है। और ये बैजनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? बागेश्वर जनपद में यह बैजनाथ मंदिर स्थित है, बागेश्वर मंदिर के बैजनाथ नामक स्थान पर, ठीक है। इसी बैजनाथ को दोस्तों कार्तिकेयपुर घाटी के नाम से भी जाना जाता है, कत्यूर घाटी के नाम से भी जाना जाता है और रणचूला कोट के नाम से भी इसी बैजनाथ को जाना जाता है। और इस बैजनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? इस बैजनाथ मंदिर का निर्माण कराया था दोस्तों किसने? भूदेव ने, ठीक है। और वहीं दोस्तों एक मंदिर है कौन सा? बागेश्वर बागनाथ मंदिर, ठीक है। इस बागनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो बागनाथ मंदिर का निर्माण कराया था दोस्तों किसने? लक्ष्मी चंद ने। लक्ष्मी चंद ने किसका निर्माण किया था? बागनाथ मंदिर का निर्माण कराया था। कब? 1602 ईस्वी में, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये दोनों ही पॉइंट दोस्तों याद रखने हैं कि बैजनाथ मंदिर का निर्माण लक्ष्मी चंद ने नहीं कराया था, किसने कराया था? भूदेव ने कराया था, भूदेव ने। बैजनाथ कहाँ स्थित है? बागेश्वर जनपद में स्थित है बैजनाथ मंदिर, ठीक है। कौन सी नदी के संगम पर स्थित है? गोमती नदी के तट पर यह स्थित है मंदिर, ठीक है। रणचूला कोट में स्थित है, ठीक है। मेनली आपको याद रखना है। और बैजनाथ में ही दोस्तों उत्तराखंड की प्रथम कृत्रिम झील, कौन सी झील? बैजनाथ झील। ये भी कहाँ स्थित है? बागेश्वर बैजनाथ में ही स्थित है। ललित पुत्र भूदेव जो कि निम्बर वंश के थे उनके द्वारा इसका निर्माण किया गया था, ठीक है। और दूसरा मंदिर है दोस्तों क्या? बागनाथ मंदिर, ठीक है। और बागनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? बागनाथ मंदिर का निर्माण कराया था किसने? लक्ष्मीचंद ने। कब? 1602 में। ये बागनाथ मंदिर भी बागेश्वर जनपद में ही स्थित है, ठीक है। वहीं दोस्तों जो ये नागनाथ मंदिर है यह चंपावत में स्थित है, कीर्तिचंद के द्वारा इसका जीर्णोद्धार किया गया था, बिल्कुल सही है। वैसे इसके निर्माणकर्ता के रूप में गुरु गोरखनाथ जी को जाना जाता है, ठीक है। बाकी दो पॉइंट और यहाँ से आते हैं कि गुरु गुरु गोरखनाथ की धुनी कहाँ स्थित है? यह चंपावत में स्थित है। और गुरु गोरखनाथ गुफा कहाँ स्थित है? यह भक्तियाना श्रीनगर में स्थित है। बाकी एक हथिया देवाल दोस्तों कहाँ स्थित है? यह पिथौरागढ़ जनपद के थल नामक स्थान पर स्थित है। बाज बहादुर चंद के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था, ठीक है। और एक हथिया देवाल के बारे में दोस्तों कहा जाता है कि जो हमारा एलोरा की कैलाश गुफाओं से इस एक हथिया देवाल की तुलना की जाती है। इस मंदिर में कभी भी पूजा नहीं की जाती है, दक्षिणमुखी है, केवल यहाँ पे जनेऊ संस्कार होते हैं। अगला हमारा प्रश्न दोस्तों कि हिलियानी अधूल कर का संबंध किससे था, ठीक है। तो हिलियानी अधूल कर का संबंध था दोस्तों किससे? सड़क की मरम्मत से संबंधित था। क्या? हिलियानी अधूल कर, ठीक है। बाकी दोस्तों देखिए गोरखाओं के कर, चंदों के कर, परमार राजवंश के कर, सभी के ऊपर मैं आपको वीडियो बना के दे चुका हूँ। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हुई है तो आप उन वीडियोस को भी जरूर देख लें दोस्तों, क्योंकि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों ये जो कर या टैक्सेस वाली जो वीडियोज़ रहती हैं दोस्तों या जो पॉइंट रहते हैं, या हर एग्जाम में यहाँ से आपका प्रश्न पूछा जाता है कि कौन से मतलब कौन सा कर किससे संबंधित है। जैसे कि चंद राजवंश में आपने पढ़ा होगा अड़सठ नाम के छत्तीस रकम बत्तीस कलम की व्यवस्था थी, ठीक है। कौन सा कर किससे संबंधित है, सिरती कर, बाजदार कर, रंगाली कर, खैनी कपिलनी कर, शूक कर, चोपदार कर, ये सभी कर आपको दोस्तों याद रखने हैं, जिसमें हिलियानी अधूल कर भी आपको याद रखना है, जो कि किससे संबंधित है, सड़क की मरम्मत से संबंधित है हिलियानी अधूल ठीक है, ऐसे गोरखाओं के कर और परमार राजवंश के कर भी आपको याद रखने हैं। अगला प्रश्न है, राज्य की पहली सौर दीवार का उद्घाटन 2017 में किस यूनिवर्सिटी में किया गया था? ठीक है, तो राज्य की पहली सौर्य दीवार का उद्घाटन 2017 में दोस्तों ग्राफिक एरा यूनिवर्सिटी देहरादून में किया गया था। ठीक है, बाकी graphic era university, Tulaj university, DIT और यूआईटी ये सभी यूनिवर्सिटियां कहाँ हैं? देहरादून में ही स्थित हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, काली कुमाऊं का मुसलोनी किसे कहा जाता है? ठीक है, तो काली कुमाऊं का जो मुसलोनी है दोस्तों यह हर्षदेव ओली जी को कहा जाता है। ठीक है, काली कुमाऊं का मुसलोनी कहें या फिर काली कुमाऊं का शेर कहें दोस्तों, यह किसको कहा जाता है? हर्षदेव ओली जी को कहा जाता है। काली कुमाऊं का मुसलोनी या काली कुमाऊं का शेर। इनका जन्म दोस्तों चार मार्च अठारह सौ नब्बे को चंपावत जनपद में हुआ था और स्वतंत्रता आंदोलन में बहुत महत्वपूर्ण भागीदारी थी इनकी। कुली बेगार, कुली उतार या कुली बरदाइश जो हमारी अंग्रेजों का वो था, ठीक है, आंदोलन था, उसमें भी इन्होंने प्रबल रूप से अपनी भूमिका निभाई थी। किसने? हर्षदेव ओली ने। हर्षदेव ओली को इसी कारण काली कुमाऊं का शेर या काली कुमाऊं का मुसलोनी नाम से भी जाना जाता है और बहुत महत्वपूर्ण है हर्षदेव जोशी, सॉरी हर्षदेव ओली जी, ठीक है, उत्तराखंड के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। काली कुमाऊं का मुसलोनी और काली कुमाऊं का शेर मुख्यतः आपको इनसे संबंधित फैक्ट याद रखने हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों आपको ये प्रसिद्ध स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे, आप ये भी इससे संबंध में याद रख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए तो दोस्तों हर्षदेव ओली हो गया, बाकी एक थे हमारे हर्षदेव जोशी जी, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। हर्षदेव जोशी जी दोस्तों जिन्हें उत्तराखंड का विभीषण की संज्ञा दी जाती है, देशद्रोही की संज्ञा दी जाती है, राज्य का उद्धारक भी इन्हें कहा जाता है, किंग मेकर ऑफ उत्तराखंड भी हर्षदेव जोशी को कहा जाता है, कुमाऊं का चाणक्य भी हर्षदेव जोशी को ही कहा जाता है, ठीक है। तो हर्षदेव जोशी, ये हर्षदेव जोशी वही है दोस्तों जिन्होंने कुमाऊं में सर्वप्रथम किसको, परमार राजवंश के राजा ललित शाह को कुमाऊं आक्रमण का न्योता दिया था। यह हर्षदेव जोशी दोस्तों वही हैं जिन्होंने गोरखाओं को कुमाऊं आक्रमण का न्योता दिया था। यह हर्षदेव जोशी दोस्तों वही हैं जिन्होंने गोरखाओं को गढ़वाल आक्रमण का न्योता दिया था। इसी कारण इस हर्षदेव जोशी को क्या उत्तराखंड का विभीषण की संज्ञा भी दी जाती है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। इनके बारे में कभी और बात करेंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तराखंड में अट्टा बट्टा क्या था? तो उत्तराखंड में दोस्तों अट्टा बट्टा क्या थी? एक विवाह व्यवस्था थी। क्या? अट्टा बट्टा विवाह व्यवस्था, ठीक है। अगला प्रश्न है, मानोदय काव्य की रचना किसके द्वारा की गई थी? तो भरत कवि जी के द्वारा मानोदय काव्य की रचना की गई। किसके द्वारा? भरत कवि के द्वारा। अब ये भरत कवि दोस्तों किसके दरबारी कवि थे? तो ये दोस्तों मान शाह के दरबारी कवि थे। कौन? भरत कवि, ठीक है। इनके द्वारा ही दोस्तों क्या मानोदय काव्य की रचना की गई है। अब मानोदय काव्य भी दोस्तों अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि मानोदय काव्य के बारे में दोस्तों एक पॉइंट जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और एग्जाम में बार बार पूछा भी जाता है कि परमारों के इतिहास का या परमार राजवंश का प्रथम ऐतिहासिक ग्रंथ कौन सा है? यही मानोदय काव्य दोस्तों परमार राजवंश के इतिहास का प्रथम ऐतिहासिक ग्रंथ है और भरत कवि के द्वारा इसकी रचना की गई थी सोलह सौ ईस्वी के आसपास में। और परमार राजवंश के जो हमारे चौवालीसवें शासक थे कौन दोस्तों? मान शाह। मान शाह के बारे में इस मानोदय काव्य में बताया गया है, उनकी यश कीर्ति का वर्णन भरत कवि के द्वारा किया गया है मानोदय काव्य में। ये आपको याद रखना है। कौन इसके रचनाकार? भरत कवि।
हैं, ठीक है। भरत कवि भी बहुत महत्वपूर्ण है। अगला दोस्तों यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट है रतन कवि। यह रतन कवि किसके दरबारी कवि थे? यह दोस्तों फतेहपति शाह के दरबारी कवि थे रतन कवि। इनकी भी दो रचनाएं हैं, फतेह शाह और फतेह प्रकाश, ये भी आपको याद रखना है। बाकी यहाँ पर आपको भरत कवि के बारे में दोस्तों याद रखना है। भरत कवि कौन थे? मान शाह के दरबारी कवि थे। इनके द्वारा ही दोस्तों चौवालीसवें शासक जो मान शाह, इनकी यश कीर्ति का वर्णन किया गया है अपने मानोदय काव्य नामक रचना में, जिसे गढ़वाल राजवंश का प्रथम काव्य के नाम से भी जाना जाता है। ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। अब आप लोगों से मैं एक प्रश्न पूछ रहा हूं दोस्तों, सभासार नामक ग्रंथ के रचनाकार कौन हैं? अगला प्रश्न है, पुरुषोत्तम पंत किस राजा का वीर सेनापति था? ठीक है, तो जो पुरुषोत्तम पंत था दोस्तों, यह आपका रुद्रचंद का वीर सेनापति था, ठीक है। रुद्रचंद दोस्तों जो कि चंद राजवंश के एक प्रसिद्ध शासक के रूप में जाने जाते हैं। चंद राजवंश के पैंतालीसवें शासक के रूप में दोस्तों रुद्रचंद को जाना जाता है। उसका प्रसिद्ध सेनापति था दोस्तों कौन? पुरुषु पंत, या इसको पुरुखु पंत भी कहा जाता था, जो कि मूलतः दोस्तों कहाँ का? आपका गंगोली हाट का निवासी था। रुद्रचंद के टाइम पीरियड पे पंद्रह सौ पैंसठ से पंद्रह सौ सत्तानवे के मध्य में दोस्तों ये क्या था आपका? उसका वीर सेनापति था। अब रुद्रचंद का सेनापति था कौन? पुरखू पंत या पुरखू पंत या फिर इसे पुरुषोत्तम पंत भी कहा जाता था। इसके बारे में दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि ये रुद्रचंद की सेना में शामिल नहीं होना चाहता था, लेकिन रुद्रचंद के द्वारा पुरुषोत्तम पंत को उनके घर वालों के हिसाब से धमकी देकर इसको जबरदस्ती अपनी सेना में शामिल किया गया था। पुरुषोत्तम पंत एक बहुत वीर सेनापति था दोस्तों। इसकी मृत्यु कौन से युद्ध में हुई थी? बहुत महत्वपूर्ण वो युद्ध है ग्वालदम का युद्ध दोस्तों। ग्वालदम का युद्ध, जिसे दोस्तों कौन से युद्ध के नाम से भी जाना जाता है? बधाणगढ़ के युद्ध के नाम से भी दोस्तों ग्वालदम के युद्ध को जाना जाता है। उसी बधाणगढ़ के युद्ध में या ग्वालदम के युद्ध में दोस्तों मृत्यु हो गई थी किसकी? आपका पुरखू पंत की। पंद्रह सौ इक्यानवे में यह बधाणगढ़ का युद्ध या ग्वालदम का युद्ध हुआ था, जिसमें रुद्रचंद की दोस्तों मृत्यु, सॉरी जो पुरखू पंत है रुद्रचंद का सेनापति, इसकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। रुद्रचंद के द्वारा ही दोस्तों सोर और सीरा भी, सॉरी पुरखू पंत के द्वारा ही सोर और सीरा को जीत कर भी दोस्तों किसको? रुद्रचंद को सोर और सीरा जीत के दिलवाया गया था। ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। और पुरुषोत्तम पंत के बारे में दोस्तों एक और चीज़ कहा जा, कही जाती है, जब ये ग्वालदम का युद्ध या बधाणगढ़ी का दोस्तों युद्ध हो रहा था, किस किस के मध्य में हुआ था? कुमाऊं और गढ़वाल के मध्य में हुआ था। कुमाऊं का शासक था रुद्रचंद, गढ़वाल का शासक था कौन दोस्तों? बलभद्र शाह। तो डायरेक्टली प्रश्न बनता है ग्वालदम का युद्ध या बधाणगढ़ का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ इक्यानवे में हुआ था। किस किस के मध्य में हुआ था? बलभद्र शाह और रुद्रचंद के मध्य में हुआ था। रुद्रचंद का सेनापति था पुरखू पंत। पुरखू पंत की इस युद्ध में मृत्यु हो गई थी और बलभद्र शाह ने यह घोषणा करी थी कि जो भी सैनिक या जो भी मेरा सेनापति पुरखू पंत का सर काट कर लाएगा और जिस जिस जगह से होकर वो मेरा उसका सर लेकर आएगा वह सारी भूमि मैं उसके नाम कर दूंगा। इसी कारण पूरी सेना ही पुरखू पंत पर हावी हो गई और पुरखू पंत इस युद्ध में मारा गया। लेकिन एक बहुत वीर सेनापति था, सोरा नहीं सीर सीरा सीरा सोर को जिताने का श्रेय भी इसी को जाता है। बहुत सारे इसके बारे में चर्चाएं हैं जिसे हम कभी बाद में भी बात करेंगे, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं।
स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान ताड़ीखेत में प्रेम स्कूल की स्थापना किसने करी थी? ठीक है, तो प्रेम विश्वविद्यालय या प्रेम स्कूल की स्थापना दोस्तों भागीरथ पांडे और देवकीनंदन पांडे इन दोनों के द्वारा ही की गई थी 1918 के आसपास, ठीक है, 1918 में, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक नाली में कितने वर्ग मीटर जमीन आती है? तो एक नाली में दोस्तों 200 वर्ग मीटर आपकी क्या आती है, जमीन आती है। तो एक नाली में कितनी वर्ग मीटर? 200 वर्ग मीटर दोस्तों आपकी क्या आती है, जमीन आती है, ठीक है। और वहीं एक नाली में कितना मुट्ठी होता है? तो एक, एक नाली में दोस्तों आपका कितना होता है, 16 मुट्ठी होता है। ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। और वहीं एक बीघा में कितनी नाली आती है? तो एक बीघा में दोस्तों 2.5 नाली आती है, ठीक है। बाकी नाली क्या है दोस्तों, भूमि नापन की इकाई है क्या नाली, ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। भूमि नापन की राज्य में प्रमुखता दो इकाइयाँ दोस्तों, एक है मुट्ठी और एक है नाली। एक नाली बराबर कितना होता है, 16 मुट्ठी होता है। 16 मुट्ठी बराबर क्या होता है, एक नाली होता है। और वहीं एक नाली बराबर क्या होता है, 200 मीटर स्क्वायर या 200 वर्ग मीटर भी एक नाली बराबर होता है। 2.5 नाली बराबर क्या होता है, 2.5 नाली बराबर होता है एक बीघा। ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। अगला हमारा प्रश्न है, कुमाऊं कांग्रेस की रीढ़ किसे कहा जाता है? तो हरगोविंद पंत जी को कुमाऊं कांग्रेस की रीढ़ कहा जाता है, ठीक है। कुमाऊं कांग्रेस की रीढ़ के रूप में दोस्तों या अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ किसको कहा जाता है? हरगोविंद पंत जी को कहा जाता है। हरगोविंद पंत जी का जन्म दोस्तों 19 मई अठारह सौ पिचासी को कहाँ हुआ था? अल्मोड़ा के चितई गांव में हुआ था, जहाँ पे चितई गोलू देवता का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है। वहीं पर हरगोविंद पंत जी का जन्म 19 मई अठारह सौ पिचासी को हुआ था। हरगोविंद पंत जी को ही दोस्तों अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ भी कहा जाता है। और भारत छोड़ो आंदोलन के समय अल्मोड़ा में सबसे पहले किसे नजरबंद किया गया था? हरगोविंद पंत जी को ही नजरबंद किया गया था। एक प्रमुख स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के रूप में इन्हें जाना जाता है। यह कई बार दोस्तों जेल भी गए। इनसे एक महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी आता है दोस्तों कि कुलीन ब्राह्मणों के द्वारा हल न चलाने की प्रथा को किसके द्वारा तोड़ा गया था? तो कुलीन ब्राह्मणों के द्वारा हल न चलाने की प्रथा को सर्वप्रथम हरगोविंद पंत ने के द्वारा तोड़ा गया था 1928 में, ठीक है। बागेश्वर में इन्होंने स्वयं हल चलाकर इस प्रथा को तोड़ दिया था कि पंडित लोग या जो ब्राह्मण लोग हैं वो हल नहीं चलाएंगे। इस प्रथा को किसने तोड़ा? हरगोविंद पंत जी के द्वारा तोड़ा गया और इसी कारण इन्हें अल्मोड़ा कांग्रेस की रीढ़ भी कहा जाता है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हमने 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात कर ली है। I hope आप लोगों को ये प्रश्न पसंद आए होंगे। मैंने आपको बहुत सारे प्रश्न एक्सप्लेन करने की भी दोस्तों कोशिश की है और ये एक्सप्लेनेशन दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप लोग कॉपी और पेन लेके मेनली इन क्वेश्चंस को नोट कर लेते हैं, इन पॉइंट्स को नोट कर लेते हैं, तो आगामी जब भी आपके एग्जाम्स होंगे उस टाइम पर ये नोट्स आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। बाकी आज का आपका होमवर्क का क्वेश्चन है दोस्तों, रिसर्च सेंट बार बेकर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? और दूसरा आपका होमवर्क का क्वेश्चन है, माई कुमाऊं पुस्तक के लेखक कौन है? इन दो क्वेश्चनों के आंसर आपको दोस्तों कमेंट बॉक्स में देने हैं। बाकी वीडियो पसंद आती है यार, वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को जरूर शेयर करें। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ में। धन्यवाद।